नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पर। मैं पूनम आपके साथ। बॉलीवुड स्टार गोविंदा 60 साल के हो गए हैं। गोविंदा का फिल्मी करियर इस समय ढलान पर है। उनकी पिछली फिल्म रंगीला राजा 2019 में आई थी, जो कि फ्लॉप रही। इसके बाद गोविंदा के पास कोई फिल्म नहीं है। कभी पहली फिल्म हिट होने के बाद गोविंदा ने एक साथ उनपचास फिल्में साइन कर ली थी। फिल्म मेकर्स उन्हें फिल्म में कास्ट करने के लिए लाइन लगाकर खड़े रहते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। गोविंदा कमबैक की कोशिश कर रहे हैं। इसी वजह से गोविंदा ने फिल्म मेकर डेविड धवन से पैचअप भी कर लिया है, जिनसे उनकी तकरीबन पाँच साल से बातचीत बंद थी। गोविंदा ने डेविड की तकरीबन सत्रह फिल्मों में काम किया था। इनमें शोला और शबनम, आंखें, Raja Babu, Coolie number one, hero number one जैसी फिल्में हिट रही थी। गोविंदा के स्टारडम का आलम यह था कि एक मैगजीन ने उन्हें सोने के अंडे देने वाली मुर्गी बताते हुए लिखा था, जिसको 21 साल की उम्र तक कोई जानता नहीं था, उसने 22 साल की उम्र में उनपचास फिल्में साइन कर ली थी। गोविंदा का जन्म 21 दिसंबर उन्नीस को मुंबई में हुआ था। जब वे पैदा हुए थे तो उनके पिता अरुण आहूजा ने उन्हें गोद तक लेने से इनकार कर दिया था। यह बात खुद गोविंदा ने एक इंटरव्यू के दौरान कही थी। गोविंदा ने इंटरव्यू में बताया था, जब मैं गर्भ में था तो माँ साध्वी बन गई थी। वह पापा के साथ ही रहती थी, लेकिन बिल्कुल साध्वी की तरह। कुछ महीनों बाद मेरा जन्म हुआ तो पापा ने मुझे गोद लेने से इनकार कर दिया। दरअसल उन्हें ऐसा लग रहा था कि मेरे कारण माँ उनसे अलग होकर साध्वी बनी है। कुछ समय बाद जब लोगों ने उन्हें मेरे बारे में कहा कि कितना खूबसूरत बच्चा है, कितना अच्छा लड़का है, तब उन्होंने मुझे प्यार करना शुरू किया। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।